अब हम पेश करते हैं अपने सबसे बहुत ही प्यारे अजीज, दिल अजीज और बहुत ही खास धनु राशी वालों को जो हमें बहुत अच्छे लगते हैं ठीक है उनके लिए हम बताते हैं कि आपको कौन राशी के लोग जो है वो कौन सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं और ये सन साइन पर आधारेत है यानि के सूर्य राशी पर आधारेत है तो आपके लिए शुरू करते हैं धनु राशी वालों मेश राशी वालों से मेश राशी वालों की क्या कहानी आपके तरफ ये वंडर्फुली रोमेंटिक हैं आपके साथ में और बहुत जादा आपको चाहते भी हैं और बहुत जादा आपको प्यार भी करते हैं इनके नाम C, L और A से शुरू होंगे ये एक ऐसी राशी है जो आपके बिना नहीं रह सकती आप कहीं पर भी होएंगे आपको ढूंड के आप तक पहुँच ही जाएंगे और ये आपके एडवेंचर के पार्टियों के संगी साथ ही है आपके हर मज़े में हर उसमें ये आपके साथ हैं ठीक है नेक्स्ट हम बात करते हैं आपके लिए यहाँ पर व्रशव राशी वालों के लिए व्रशव राशी वालों के साथ में आपकी बनेगी नहीं ठीक है बहुत ही रॉकी रिलेशन्शिप रहेगा relationship will be on the rocks जिसको कहते हैं troubled relationship इनके नाम E, O, A, O, B और वो शे शुरू होंगे next हमारे पास में आते हैं मिधन राशी वाले मिधन राशी वालों की क्या कहानी है उनके साथ भी आपका relationship hot and cold रहेगा लेकिन कभी-कभी आपको मज़ा भी आएगा उनके साथ में और कभी-कभी जो है उनके साथ में वार वाली इस्तिती भी बनेगी लेकिन वो भी आपको सबसे ज़्यादा बहुत ज़्यादा प्यार करने वाली राशी वाली राशी में नहीं है ठीक है next हम बात करते हैं यहाँ पर दिखते हैं आपको उनके विचार अजीव से हैं मालब बड़े ही अजीव टाइप के विचारों वाले विखती हैं वो आपकी निखाम है और आप जो है उनको मानते हो कि यह यह अजीव सी बाते करते हैं तो उनके साथ में नहीं नहीं बनेगी उनके नाम HD और डो से शुरू होंगे निक्सते हैं हमारे बास में आपके लिए सिंग राशी वाले सिंग राशी वालों के साथ में क्या बहुत ही पावरफुल अट्रेक्शन होगा आपका ये इनके साथ में और ट्रूली पैशनेट होंगे बिल्कुल आपको बहुत ज़्यादा प्यार करने वाली राशीयों में से एक है ये है इनके नाम M और T से शुरू होंगे तो ये जो है आपको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं तो ये जो है आपको बहुत ज़्यादा प्यार करने वाली राशियों में से अवश्य है अब हम बात करते हैं अच्छा ये कैसे गरेंगे क्योंकि वो भी महत्वा कांख्शी हैं और आप भी महत्वा कांख्शी हैं दोनों के अमबिशन बहुत ज़्यादा है नेक्स्ट है हमारे फास में कन्या राशी वाले अब एक कन्या राशी वालों के साथ में थोड़ इसी कहानी अलग तरा लगी है आपकी जरूरते अलग हैं उनकी जरूरते अलग हैं आप कई बार Emotion को नजर अनदाज करके आप आगे बढ़ना पसंद करते हो लेकिन ये जो कन्या राशी वाले हैं ये एमोशन्स में फसके रह जाते हैं इनके नाम TPSN और THP से शुरू होंगे तो उनके साथ भी जो है ऐसा नहीं कह सकते कि बहुत ज़्यादा प्यार करने वाली राशी में से एक होंगे लेकिन ये अगर आपके साथ जुड़े कितने टाइम आपके साथ हैं उतने टाइम आपका साथ जरूर देगे नेक्स तैम हमारे पास में तुला राशी के लोग आपके लिये के वही आपकी जिन्नगी में तुला राशी वालों का क्या महत्व बन रहा है बहुत ही इंजॉइबल ये एक हिसाब किताब बनेगा आपके साथ में इनका लेकिन कई बार आपको लगेगा कि बहुत ज़्यादा वो व्यापारिक भी हो रहे हैं और उस व्यापार के चक्कर में वो आपको भूल रहे हैं जबकि आप उनसे टाइम चाते हो और टाइम उनके पास है नहीं आपको देने के लिए उनके पास सरफ अपना काम है और लगे रहेंगे इनके नाम आर और टी से शुरू होंगे अब नेक्स जो हमारे पास में राशी है वो है स्कॉर्पियो जो कि आपके प्रतिजवन्दी हैं हर चीज में आपके कॉम्टीटर हैं वो आप भी उनको कॉम्टीटर मानते हैं और दोनों के पात हमेशा क्रॉस होंगे और कभी भी एक दूसरे का साथ बहुत लंबे समय तक नहीं चलेगा दोनों ही जो है गर्म सुभवाव के व्यक्ति हैं और दोनों के विचार भी अपोजिट होंगे तो यहाँ पर जो है थोड़ा सा यहाँ पर हिसाब किताब नहीं बनता है इनके साथ में ठीक है relationship strain रहेगा यह नेक्स्ट है हमारे पास में आपके लिए यहाँ पर धनु राशी के बाद में हमारे हाँ तो Scorpio Scorpio वाले हमने आपको बताए दो Scorpio जो जो सुरी जो जो यह धनू धनू राशी वालों के साथ में धनू और Scorpio गा मैंने आपको बताया अब है last अब है next हमारे पास धनू और धनू वालों का combination कैसा रहेगा तो यह combination excitement से भरा हुआ होगा और दूसरे को बहुत ही ज्यादा चाह और BH से शुरू होंगे next जो हमारे पास है लिस्ट में वो है Capricorn मकर राशी के लोग जो आपको अच्छे लगेंगे आप बोलोगे कि यह बहुत ज्यादा नाजुक हैं और इतने ज्यादा नाजुक हैं कि इनके साथ में जो है दिक्कत कई वार होने लगती है और कई वार जो है आपके लिए आपके हिसाब से थोड़ा सा अंसुटेबल माना गया है या तो वो आपको डंप कर देंगे या आप उनको डंप करके निकल जाओगे इनके नाम जो है B, J, K, H और G से शुरू होंगे next है हमारे पास में Aquarius कुम्बराशी के लोग अब कुम्बराशी वालों क साथ में बहुत सारे कउंफलिक्ट्स हैं आपके वैकर वैचारिक मतवेद हैं और वो इतने इतने गहरे मतवेद हैं कि उनको जो है पाटना या उनको जो है मतलब उनको एक तरिकर से ठीक ठाक करना वो शायद किसी के विबसकी बात नहीं है तो वो पहित आपको बहुत ज़ सारी problems आपको रहेंगी conflict ही conflict है इनके साथ में उनके विचार उनके जो स्वार्थीपन है वो match नहीं करता और दूसरा वो आपको लगता है कि वो आपके ambition में कहीं पर भी साथी नहीं बन रहे हैं तो धनूराशी वालों ये था आपके लिए उमीद है आपको पसंद आया होगा हमारा चैनल आप जरूर सब्सक्राइब करें थेंक यू थेंक यू बेरी मच इंदीड और गॉड ब्लेस यू